हेलो फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी की एक्सरसाइज 3.3 को। तो 3.3 का हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, इन विच क्वाड्रेंट और on which axis do each of the points. ये हमारे पास पॉइंट दे के रखे हैं, ठीक है। इन पॉइंट्स को हम क्या करते हैं, ग्राफ की सहायता से हम इसको करेंगे। तो इसको बोलते हैं हम x, इसको बोलते हैं y। यहाँ पर x, y, x, y, x और ये y। तो उस तरह से मैंने यहाँ पर एक टेबल बना के रख दिया, ठीक है। टेबल में क्या किया, माइनस टू मेरा x है, यहाँ पर y आ गया फोर, थ्री एक्स है, माइनस वन मेरा y, माइनस वन एक्स है, जीरो मेरा y। यहाँ पर कितना है भाई, x की वैल्यू माइनस थ्री है, y की वैल्यू माइनस फाइव। याद रखना कि जो पहली वैल्यू होती है हमेशा x होती है। अब हम क्या करेंगे, इसको ग्राफ में कैसे करेंगे, तो देखो ग्राफ में करने के लिए हम क्या करेंगे, ये हमारा question number one exercise three point three का, ठीक है। तो इसमें क्या किया मैंने, ये दो, दो एक्सिस ले ली, ठीक है, दो एक्सिस मैंने इसमें ड्रॉ कर दी। तो फर्स्ट एक्सिस का नाम जो है हमारा, इसका नाम क्या होता है भाई, एक्स एक्सिस, ठीक है, इसको बोलते हैं एक्स एक्सिस और इसको बोलते हैं एक्स डैश एक्सिस। आपने पेंसिल से करना है, मैं सिर्फ यहाँ पर वीडियो के लिए मैं सिर्फ पेन का यूज कर रहा हूँ। ये मेरे पास वाई एक्सिस आता है और ये मेरे पास वाई डैश एक्सिस आता है, ठीक है। अब हमारे पास जो पॉइंट गिवन है, हमें क्या ढूंढना है सबसे पहले, माइनस टू एक्स का, तो माइनस टू एक्स का और वाई का फोर। तो यहाँ देखो माइनस टू कहाँ पे आ रहा है एक्स का, ये मेरे पास माइनस टू आया एक्स का, ठीक है। यहाँ पर ये माइनस टू एक्स का आया और वाई का हमारे पास कितना बोला गया है, फोर, और वाई का आ जाएगा, वाई के लिए हम यहाँ पर जाएंगे, ये आ गया मेरे पास फोर। तो सिर्फ हमने ये पॉइंट शो करना है यहाँ पे और इसको सर्कल करके यहाँ लिख दो माइनस टू कोमा फोर, ये एक काम हो गया, ठीक है। उसके बाद बोला गया है थ्री कोमा माइनस वन। अब हम ढूंढेंगे थ्री कोमा माइनस वन, तो देखो एक्स का आ जाएगा थ्री और वाई का आ जाएगा माइनस वन, यानी कि वाई मेरा नीचे की तरफ को माइनस वन आएगा और माइनस वन कहाँ पे है, ये रहा। तो यहाँ सर्कल करो और क्या लिख सकते हैं हम यहाँ थ्री कोमा माइनस वन, तो मेरा सेकंड पॉइंट भी आ गया। थर्ड है मेरे पास माइनस वन कोमा जीरो। अब माइनस वन एक्स का है तो एक्स का माइनस वन ये रहा और जीरो यहीं आ गया ना, जीरो हमारा यहीं आ गया, तो हम इसको यहीं कर देंगे, ठीक है। यहां पर करेंगे, इसको सर्कल करेंगे और नाम लिख देंगे क्या, three comma sorry minus one comma minus one comma zero, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब बचता है minus three comma minus five. तो माइनस थ्री देखो कहाँ पे है, माइनस का थ्री एक्स ये रहा और माइनस का फाइव ये रहा, ये, ठीक है, माइनस का फाइव ये आ गया, तो ये कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे, ठीक है, माइनस का फाइव यहाँ पे आ गया, ये देखो यहाँ पे आ गया ना, इसको लिख दूंगा मैं क्या, minus three comma minus five, clear है।
इसको देख लो आप, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इसका। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इजी था, सेकंड बिल्कुल सेम है, सिर्फ हमें पॉइंट्स लगा के शो करना है कि ये कहाँ कहाँ पे है। तो अगर हम यहाँ देखें तो ये मेरा किस क्वाड्रेंट पे आ रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट पे आ रहा है। आ, ये मेरा किस क्वाड्रेंट पे आ रहा है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट है। और ये हमारा क्या आ रहा है, यहाँ पर क्या आ रहा है हमारा थर्ड क्वाड्रेंट, ठीक है। अब जब मैंने आपको पिछली बार करवाया था बेसिक में, तो वहां मैं एक चीज बताना भूल गया था आपको, वो मैं यहाँ इस क्वेश्चन में क्लियर कर दूं कि हमेशा जो फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा, ठीक है, जो हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, ये जो फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा, यहाँ पे जो साइन आएंगे हमेशा पॉजिटिव साइन आएंगे, प्लस कोमा प्लस, यानी कि ये भी प्लस का और ये भी प्लस का। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होगा, सेकंड क्वाड्रेंट में ये हमारे पॉजिटिव हैं और ये नेगेटिव, लेकिन सबसे पहले हम एक्स की बात करते हैं तो एक्स का यहाँ पर नेगेटिव आएगा और वाई का यहाँ पर पॉजिटिव आ जाएगा। थर्ड क्वाड्रेंट की बात करें तो थर्ड क्वाड्रेंट में ये भी माइनस है, ये भी माइनस, तो हम क्या लिख सकते हैं, mine, minus comma minus. Fourth quadrant की बात करें तो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या है, एक्स हमारा पॉजिटिव है और वाई हमारा नेगेटिव है। तो बस ये चीज बताना मैं उसमें भूल चुका था, तो यहां पर मैंने वो भी कवर कर दिया है। अब करते हैं इसका second part, sorry second question. तो सेकंड क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि plot the points X Y given in the following table. आपके पास टेबल दे के रखा हुआ बुक में, तो वहां से मैंने इसको किया, ठीक है। अब ये देख लो ध्यान से, ये सारा टेबल दिया है, हम इसकी वैल्यूज को सिर्फ अब ग्राफ, ग्राफ में पुट करेंगे। अब जैसे कि मैंने पिछला क्वेश्चन किया, यहां पर इसका नाम क्या आ जाएगा, इसको बोल देंगे हम एक्स एक्सिस, यहां पर इसका नाम आ जाएगा एक्स डैश एक्सिस, ये आ गया मेरे पास वाई एक्सिस और यहां पर वाई डैश एक्सिस, ठीक है। अब फर्स्ट पॉइंट हमें निकालना है यहाँ पे माइनस टू कोमा एट, तो माइनस का टू यानी कि एक्स, एक्स का माइनस टू और वाई का एट, एक्स का माइनस टू और वाई का, आप पॉइंट्स अपने मर्जी से दे सकते हो जितने आपकी इच्छा करती है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है, उसमें कोई दो राय नहीं है। अब क्या करेंगे, माइनस टू और एट देखेंगे तो माइनस टू मेरा यहाँ पे है और एट मेरा यहाँ पे है, तो माइनस टू के बिल्कुल सीधाई में जाओ और यहाँ पर एट पे इसको सर्कल कर दो, ठीक है। तो यहाँ के लिख देंगे हम माइनस टू कोमा एट, जो सबसे पहले लिखा होगा वही लिखना आपने और एट बाद में। अब नेक्स्ट बात करते हैं माइनस वन कोमा सेवन, तो माइनस वन मेरा ये रहा, ठीक है, और सेवन यहाँ पे है, तो हम इसको यहाँ पर ज्वाइन कर देंगे। ये देखो क्या लिख देंगे अब, माइनस वन कोमा सेवन, तो दो पॉइंट मैंने ढूंढ लिए। तीसरा मेरे पास है जीरो कोमा ज़ीरो और minus one point two five. अब इसको जरा ध्यान से देखना, देखो ये तो मुझे पता है कि ज़ीरो है, ठीक है, ज़ीरो हमारा यहाँ पे होगा। अब ये वन है, ये आ गया वन और बोला गया है माइनस वन पॉइंट टू फाइव। तो अब ये जो इसके यहाँ पर है, मैं यहाँ साइन लगा दूँ, ठीक है, रेड पेन से करते हैं। यहाँ पर अब मैंने इसका किया तो इस कितना होता है, कितना होता है भाई, पॉइंट फाइव, ठीक है, कितना आएगा, पॉइंट फाइव आएगा। लेकिन हमें बोला गया minus one point two five, तो minus one point two five कहाँ पे आएगा, यहाँ पर दो के बाद एक दो, ठीक है, एक दो, दो बॉक्स के बाद जो होगा बीच में, बिल्कुल उसके सेंटर में आपने इसको लेना है, बिल्कुल इसके सेंटर में यहाँ जैसे, ठीक है। तो यहाँ पर यह क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा ये हमारा zero comma minus one point two five, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट है वन थ्री, तो वन थ्री ये तो पॉजिटिव का आ गया, तो वन यहाँ पर है एक्स का और वाई यहाँ पर है थ्री, तो वन कोमा थ्री मैंने ये भी निकाल दिया। अब लास्ट बचता है थ्री कोमा माइनस वन, तो एक्स का थ्री, एक्स का थ्री और इसका वाई का माइनस वन, एक्स का थ्री यहाँ पे और माइनस वन यहाँ पे, तो ये भी हमारा क्या आ गया, क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पे अब थ्री कोमा माइनस वन, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। इन क्वेश्चन को ध्यान से करना, ठीक है, इन क्वेश्चन को आप ध्यान से करना। और बुक में एग्जाम्पल दिए हैं, ये क्वेश्चन टू था, ठीक है, थ्री पॉइंट थ्री का। बुक में आपके पास एग्जाम्पल दिए हैं, example number three and four, वो आपने होमवर्क करना है, ठीक है, बिल्कुल सेम इसी की तरह होगा वो भी, जैसे ये क्वेश्चन की हमने दो, उन्हीं की तरह बिल्कुल सेम है, ठीक है। तो ये था, ये थी हमारा थ्री पॉइंट थ्री एक्सरसाइज। आज थर्ड चैप्टर भी हमने कंप्लीट कर दिया। अब नेक्स्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब साथ में कर दें, ठीक है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।